हेलो, मैं Geeta Negi Geeta Negi ki Duniya में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हाजिर हूँ नई वीडियो, नई जानकारी के साथ। तो आज मैं ये इस बारे में डिस्कस करेंगे हम कि आप जब Nursery से plant लाते हैं ना, तो कई लोग जब रस, उस plant को किसी प्लांटर में लगाते हैं, उसके बाद कुछ दिनों बाद वो मर जाता है, क्योंकि हम बहुत सारी गलतियाँ करते हैं ऐसे टाइम पे। जब भी हम Nursery से कोई plant लाएँ तो ये गलतियाँ कभी भी भूल के मत करिए, जो मैं बताने वाली हूँ और जो मैं भी फॉलो करती हूँ। सबसे पहली गलती है कि जिस दिन आप Nursery से plant लेके आए पॉली बैग में लगा हुआ, उसको उसी दिन ही आपने नए प्लांटर में शिफ्ट कर दिया। ऐसा कभी भी मत करिए, क्योंकि एक आप Nursery में हमेशा वॉच करना, जो plant आपने लिया है वो उसने किस तरफ रखा हुआ है। अगर तो उसने शेड में रखा है तो उसको शेड की तरफ रखिए, अगर उसने धूप में रखा है तो धूप की तरफ रखिए। तो ये वॉच ज़रूर करिएगा, Nursery वो plant, Nursery वाला वो plant कहाँ से उठा के ला रहा है, किस तरफ से उठा के ला रहा है। फिर उसको उसी तरह से अपने घर में शेड वाली, शेड से उठा के लाया तो शेड वाली जगह में रख दो, और अगर धूप में रखा है उसने तो धूप वाली जगह में, धूप में रख दो, और उसको कम से कम चार पाँच दिन उसको उस एनवायरनमेंट में एडजस्ट होने दीजिए, क्योंकि उनको भी शौक लगता है कि एक जगह से जब दूसरी जगह उठा के लाते हैं तो उन, वो भी एडजस्ट होने में उनको टाइम लगता है। तो एक एकदम से उसी दिन plant को रिपोर्ट मत करिए, चार पाँच दिन बाद, one week maximum one, one week उसको ले सकते हैं, तब उसको रिपोर्ट करिए। सेकंड है, जब भी आप Nursery बैग उसका निकाल रहे हो दूसरे प्लांटर में डालने के लिए, तो खींच के मत निकालिए, उससे क्या है उसकी आधी रूट वहीं टूट जाती हैं खींच के निकालने से। वो एक कैंची लीजिए और उसको बड़े तरीके से एक साइड से पॉलीथीन को दो तरफ से काट दीजिए और ईज़िली उसकी रूट समेत उसको निकालिए, एकदम खींच के नहीं, उसकी रूट डैमेज नहीं होनी चाहिए। अगर रूट डैमेज हो गई तो आपका plant हंड्रेड परसेंट शॉक में जाएगा और वो शायद वो ख़त्म भी हो जाए, मर भी जाए। तीसरा है कि उसको सात आठ दिन जब आपने रिपोर्ट कर दिया तो एकदम से धूप, चाहे वो धूप का भी plant है तो एकदम से उसको धूप में मत रखना, उसको कम से कम दस से पंद्रह दिन सेमी शेड में रखिए, जहाँ पे ब्राइट लाइट आ रही हो, धूप ना आ रही हो, क्योंकि एकदम से रिपोर्टिंग शौक लगता है पौधों को, और उस टाइम आपने धूप में रख दिया तो एकदम से पौधा मुरझा जाएगा और आपका plant ख़राब हो जाएगा। और सबसे, और इसके अलावा इन जब भी आप Nursery से कोई plant लेके आ रहे हो तो उसकी वेल ड्रेन सॉइल, सॉइल जब बनाइए। अगर वो नहीं करेंगे ना तो एकदम से पौधे में के जड़ों के आसपास एकदम पानी ठहरा हुआ होगा तो आपका plant की जड़ें ख़राब होंगी और वो मर जाएगा। और लास्ट है, जब तक आपका plant सेट नहीं हो जाता, उसको कम से कम एक डेढ़ महीना लगेगा अपनी रूट फैलाने में, तब तक उसमें कोई केमिकल खाद मत डालिए, क्योंकि केमिकल खाद बहुत गर्म होती हैं जिससे plant की जड़ें जल, जल सकती हैं। उनमें ज़्यादा से ज़्यादा वर्मी कंपोस्ट डालिए, वो ठंडी खाद होती है, वो आपके पौधों को नुकसान नहीं पहुंचाएगी। तो ये सब सावधानी आप बरतेंगे ना, अगर Nursery से जो भी plant लेके आ रहे हो तो आपका plant कभी भी ख़राब नहीं होगा और आपके गार्डन में अच्छे से चलेगा।
तो दोस्तों, एक लास्ट और, जब भी आप रिपोर्ट कर रहे हैं न्यू plant को तो उसके पन, दस पंद्रह दिन तक उसकी लीफ में मिस्टिंग ज़रूर करिए। उससे जो उसके लीफ में मिस्टिंग रहेगी ना तो आपका पौधा मुरझाएगा नहीं और शॉकिंग भी नहीं, रिपोर्टिंग शॉक भी नहीं लगेगा। Subscribe my channel.
और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अच्छे अच्छे कमेंट भी दीजिएगा, जिससे मुझे पता चले कि आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं। तो ये सब सावधानी बरत के आप अपने गार्डन को अच्छा हेल्दी बना सकते हैं।